Hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो गाइस सुबह का टाइम है और आप सभी को जय माता दी। पूजा मैंने कर ली है, झाड़ू पोछा, घर मेरा एकदम बिल्कुल क्लीन हो गया है और पूजा भी मैंने कर ली है। और जी मैं लेकर बैठी हूँ अपना पानी, जो कि ये ना मेरा दूसरा गिलास पानी है। नॉर्मल पानी सुबह ही पिया था एक गिलास और अभी ये पीती हूँ दूसरा गिलास। और आज मैं salt free day भी करूँगी। मैं ना भूल गई थी, <laughs> मुझे ना मंगलवार को करना था। मंगलवार को एक हफ्ता हो गया था, लेकिन पता नहीं बस कैसे ऐसे ही दिमाग से निकल गया। मैंने कहा चलो आज कर लेती हूँ। और बस अभी मैंने सुबह से पानी ही पानी पिया है, तो ये मेरा दूसरा गिलास पानी है। और आज ज़्यादा देखती हूँ गर्म पानी ही पीऊँगी, क्योंकि वैसे भी ना अब ठंडा पानी पिया नहीं जाता बिल्कुल भी, बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है। तो अब गुनगुना पानी ही मैं पूरा दिन पीऊँगी और कोशिश करूँगी साढ़े तीन लीटर मैं पानी पी लूँ आज। वैसे तो मैं तीन लीटर पी लेती हूँ, लेकिन आज कोशिश करूँगी साढ़े तीन लीटर पी लूँ। तो चलिए पानी पी लेती हूँ, उसके बाद करूँगी अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट। अभी मेरा सारा वैसे मॉर्निंग का काम हो गया है जो कि होता है घर का, बस मेरा रूटीन अभी बाकी है। पानी पी लूँगी, फिर इसके बाद एक्सरसाइज करूँगी और फिर देखती हूँ क्या कुछ खाऊंगी। तो चलो पानी पीती हूँ पहले, गर्म ही पानी है ये। और बच्चे चले जाते हैं ना, घर इतना ज़्यादा खाली खाली सा लगता है एकदम, बहुत ही ज़्यादा। आ जाएंगे अभी दस बजे तक और टाइम ना साढ़े आठ बज रहे हैं। तो सुबह ही उठ जाती हूँ मैं भी, जैसे बच्चों के साथ घर का काम वाम करती हूँ तो थोड़ा सा पूजा में लेट हो जाती है। मैं सारा काम करके ही पूजा करती हूँ। मुझे ना ऐसा अच्छा नहीं लगता कि घर का सारा काम पड़ा है, झाड़ू पोछा मतलब, तो मैं घर को पहले अच्छे से बिल्कुल साफ़ करती हूँ, तब जाके मैं पूजा करती हूँ। तो चलो पानी पीती हूँ पहले।
तो जी चलिए कर लेते हैं अपनी एक्सरसाइज। और सबसे पहले ये देखिए, ये ना मैं ना एक्सएल की टी शर्ट लाई थी, जो कि अभी की है, ज़्यादा दिन पुरानी नहीं है, इस बार गर्मी में ही लाई थी। और ये देखिए ये भी ढीली आने लगी है। बस मैं बता रही थी आपको कि मेरा थोड़ा सा पेट रह गया है और एकदम से देखो फिट तो नहीं होंगे हम, क्योंकि <laughs> दो दो बच्चे हैं और डिलीवरी के बाद थोड़ा सा शरीर अलग सा हो जाता है। अगर एक बार एकदम कहो मतलब फिगर बिल्कुल लड़की की तरह बन जाएगा तो वैसा तो नहीं बनेगा, थोड़ा पेट तो दिखेगा ही तो, लेकिन फिर भी बहुत हद तक का वज़न कम हो गया है। पहले कहाँ डबल एक्सल की टी शर्ट आती थी, लेकिन अब एक्सल ही ढीला आ रहा है। अब जैसे मैं अभी बीच समय मेरा वेट बढ़ गया था ना, तो मुझे फ़र्क लग रहा था कि मेरे ना ये टी शर्ट थोड़ी सी मतलब फिट हो गई थी, लेकिन अब ना फिर से पहले की तरह ढीली हो गई है। और शायद मेरा वज़न इतना ही कम हुआ होगा, तीन किलो शायद अभी तक का हो गया होगा। अभी तीस तारीख आने में और टाइम है। और जैसे कि आज मेरा salt free day भी है, और अगर आप salt free day के दिन ज़्यादा कुछ नहीं खाते हो ना और पानी ज़्यादा पीते हो तो आपका वज़न ना एक दिन में एक से डेढ़ किलो आराम से कम हो सकता है। लेकिन salt free day के दिन भी ना हमें बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हम salt free day है आज हमें नमक नहीं खाना है तो हम मीठा खूब खाएं, तो आपको ना मीठा ज़्यादा नहीं खाना है।
हल्का फुल्का सा आप गुड़ की चीज़ें खा सकते हो, वो भी बहुत ही हल्का सा गुड़ डालकर मीठा खा सकते हो। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि आज नमक ही नहीं खाना है, चलो मीठा तो खा ही सकते हैं, लेकिन उससे ना कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप खूब ज़्यादा मीठा खा लोगे salt free day के दिन तो वो कोई फ़ायदा नहीं होगा। पानी आप ज़्यादा से ज़्यादा पीना और कोशिश करना कि हम ना ज़्यादा कुछ ना खाएं उस दिन, जिस दिन हमारा salt free day होता है, ज़्यादा कुछ ना खाएं। तो देखिए हाथ ना बहुत तेज़ लग गया था, इसमें बोर्ड में बहुत तेज़ से चोट लग गई थी। और यहाँ पर मेरी एक्सरसाइज चल रही है। उस दिन ना आपको थोड़ा ज़्यादा मेहनत करनी है, तब जाके आपका 1-2 किलो वज़न आराम से कम हो जाएगा। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, ज़्यादा कुछ भी नहीं खाती हूँ उस दिन और गर्म पानी पीती हूँ पूरा दिन, पानी बहुत ज़्यादा पीती हूँ। वॉशरूम में ना मुझे बहुत ही ज़्यादा जाना पड़ता है, तो उससे ना हमारा वज़न अच्छे से कम होता है। तो देखिए ये ना मैं कुछ फे-, फेस की एक्सरसाइज कर रही हूँ, जो कि मैं फेस की एक्सरसाइज करती हूँ। और एक्सरसाइज मेरी वही है रोज़ की, आज ज़्यादा नहीं बताया है कौन-कौन सी एक्सरसाइज, सारी वही है जो कि मैं डेली करती हूँ अपनी एक्सरसाइज। तो जी मेरी एक्सरसाइज भी हो गई थी। और जैसे मैंने बताया salt free day के दिन आप ऐसे करके देखो, पक्का आपको ना एक ही दिन में फ़र्क लगेगा कि हाँ सच में मेरा वज़न कम हो गया है। मैं तो जिस दिन salt free day के अगले दिन उठती हूँ ना, मुझे ऐसा हल्का लगता है, मतलब लगता है सच में मेरा वज़न 1-2 किलो कम हो गया है। तो ऐसा ही लगता है, आप ऐसे ही करके देखना। मैं ज़्यादा कुछ नहीं खाती हूँ, आपको दिखाऊंगी क्या कुछ खाऊंगी आज बिना नमक के, salt free day है। तो जी देखिए यहाँ पर मैं आ गई हूँ बाहर। अब ना धूप बहुत अच्छी लगने लगी है, मन करता है कि बस धूप में बैठे रहो, अंदर काम हो तो काम करते रहो, बिल्कुल भी खाली नहीं बैठा जाता है अंदर, ऐसा मन करता है बाहर चलो धूप में। तो परी भी आ गई थी, तो परी अपना फ्रूट्स खा रही थी। फिर मैं बोलने लगी, मैंने कहा परी मुझे सब्जी ला दो, गोभी की सब्जी बनेगी तो मैं यहीं बैठकर काट लूँगी। तो बस मैं वहीं बैठ गई थी और बस जैसे ही सब्जी काटी, जैसे मैं उन कपड़े वाले भैया का इंतज़ार कर रही थी ना कि कपड़ा, पुराना कपड़ा मुझे देना है। और एक हमारी बहुत प्यारी सी सिस्टर है, मैं पूछ भी रही थी कि दी वहाँ कपड़ा लेने वाले आते हैं क्या, तो यहाँ ना 3 रुपये किलो कपड़ा लेते हैं, 3, पहले मुझे ऐसा सुनता था कि 30 रुपये किलो, तो नहीं जी 3 रुपये किलो लेते हैं। और ये है कि हाँ घर में से निकल जाता है, ऐसे कहाँ फेंको, और आजकल ना कोई लेता भी नहीं है। तो मैं कब से उनका इंतज़ार कर रही थी कि कब आएंगे और कब मैं उनको कपड़ा दूंगी। तो बस मुझे उनकी आवाज़ आई तो फटाक से मैंने सब्जी वब्जी सब छोड़ा, सब छोड़ दी थी और मैं उन्हें पहले उनको कपड़ा भरवाया। बहुत सारा कपड़ा था, 24-25 किलो मैंने कपड़ा निकाल रखा था, तो वो मैंने सारा उनको कपड़ा दिया। फिर जाकर मैंने अपनी सब्जी कट की और मैंने यहाँ पर अपनी सब्जी वब्जी छोंक दी है। जो बर्तन थे मैं भी मैंने धोकर रख दिए हैं। और यहाँ पर मैंने बना ली है अपनी एप्पल स्मूदी, जो कि आजकल ना मुझे बहुत ही टेस्टी लग रही है। ये थोड़े से उस पर डाल लूँगी ऊपर से ड्राई फ्रूट, काजू है, बादाम है, 2-3 किशमिश हैं, और बस ये डालकर मैं इसमें, और ये ना मेरे पास नारियल का बुरादा रखा था, तो फिर मैंने सोचा चलो मैं इसमें ना आज ये भी डाल लेती हूँ नारियल का बुरादा, टेस्ट अच्छा आ जाएगा। और ये देखिए वीडियो के चक्कर में ना थोड़ा इधर को हो गया, कैमरे के ना सामने ना कुछ बहुत ज़्यादा गड़बड़ सी हो जाती है। तो जी ये देखिए हमारी इस एप्पल स्मूदी बनकर तैयार है। चलिए करते हैं इसको एंजॉय।
तो गाइस 12 बज गए हैं और ये है मेरा दोपहर का लंच, यही लूंगी मैं एप्पल स्मूदी।
और लेकिन बादशाह के पैर तो आप लोग ही खींच रहे हो। मतलब मैं इसके बारे में बात
और मैंने ना सुबह से कुछ नहीं खाया था, मैंने कहा दोपहर में ही खा लूंगी एक बार।
ऑलराइट, तो आप लोग ब्रांडी बहुत पीते हैं और बहुत सिगार भी पीते हैं, है ना? हम एक दूसरे के साथ का मजा लेते हैं।
और बच्चे देख के ना बच्चे ललचा रहे हैं, कह रहे हैं परी तो कह रही है मम्मी उस दिन बनाया था आपने, उस दिन काला काला बना दिया था।
एशट्रेज उसी का हिस्सा है। और ये देखिए, ये चीनी मिट्टी की एशट्रे है।
तो पता है वो उस दिन काला क्यों हुआ था?
ये काफी कॉमन है, आप इन्हें बहुत सारे लॉजेस में देखते हैं।
उस दिन ना मैंने गुड़ उसमें थोड़ा सा ज्यादा डाल दिया था, मैंने कहा परी भी पिएगी तो परी को अच्छा लगेगा।
ये एशट्रेज बहुत अलग है। ये बातें बहुत अच्छी है। जब आप लॉज बिल्डिंग की लॉबी में अंदर आते हैं तो ये वहां देख सकते हैं।
आज मैंने जरा सा, बहुत ही जरा सा गुड़ डाला था इसमें,
ट्रॉवल हर मेसन को अपनी मास्टर मेसन डिग्री मिलने पर एक मिलता है।
बहुत ज्यादा अच्छा लगता है मुझे ये।
ये ये इंटरेस्टिंग है।
एप्पल सा तो अच्छा ही रहता है, एप्पल बैठ के
ये एक बैलेट बॉक्स है और ये
टेप खोलो।
खाते रहो और इसको आराम से पी लो और पेट भी भर जाता है एकदम।
तब काम करेगा जब बैलेट बॉक्स को अल्टर पर रखा जाएगा। अगर वो आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो
तो चलिए पी लेती हूँ मैं।
मम्मी टेप खोल दो।
वो बैलेट बॉक्स में एक सफेद बॉल डालेंगे, और अगर आप
रुक जा।
एक चम्मच ऊपर ऊपर।
रिजेक्ट करना चाहते हैं तो वो एक ब्लैक बॉल लेंगे और उसे अंदर डालेंगे।
हम्म।
यहीं से वो टर्म आया है बीइंग ब्लैक बॉल्ड। फिर वो इसे यहाँ स्लाइड करेंगे, बैलेट बॉक्स चेक कर लो। और मैंने तो ये देखा ही नहीं।
ये तो देखिए, मैंने भी नहीं।
हमने इसे खोला ही नहीं। ये है क्या?
खोलना।
ये एक मसोनिक रिंग है। इस पर गोल्ड का काफी अच्छा काम।
बीच में दोनों मिल रखे थे जाली वाले, वैसा भी था यहाँ एक। क्या हुआ तुझको
तो जी देखिए हम आ गए हैं अपने घर, मतलब हमारा मकान है ये जो कि बन रहा है। और यहाँ पर देखिए बहुत हद तक का काम हो गया है और बहुत हद तक का अभी रह भी रहा है। टेंशन ऐसे हो रही है कि कैसे क्या होगा, का थोड़े ही दिन बचे हैं। तो देखिए पीओपी हो गई है और जीना भी बन गया है, बस जीने पे रह गया है प्लस्तर होना। और यहाँ पे पीओपी वाले भैया का तो आज काम निपट गया है, तो उनका काम हो गया है कंप्लीट। अभी बस ये जीना हट जाएगा तब जाके यहाँ पर मतलब जो पैड बांध रखी है तो पैड हट जाएगी, तब उस पर प्लस्तर होगा। और इधर किचन में भी भैया लग रहे हैं, किचन में चल रहा है टाइल्स का काम। तो देखिए हमने कुछ किचन में कुछ टाइल्स लगवाई है, अभी आपको सही से दिख नहीं रही, भैया अभी लगा ही रहे थे। तो किचन तो आज कंप्लीट हो जाएगी और फिर जाके देखते हैं और क्या-क्या होता है। टाइम बहुत कम बचा है और ऐसा लग रहा है कैसे क्या होगा। और जी देखिए गेट भी बनकर आ गया है, ये वाला हमने गेट बनाया है। बाद में अपना आपको ना अपना सब कुछ दिखाऊंगी अच्छे से। और ये देखिए बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ था मुझे। ये ना हम पत्थर लेकर आए थे जो किचन के स्लेब पर डलना था ना काउंटर पे, और ये ना हम इतनी दूर से लेकर आए थे, मतलब पूरे रास्ते बहुत अच्छे से आ गया था, लेकिन जैसे ये लोग उतारे, पता नहीं कैसे उतारे, बस राम जाने, एकदम से गिरा और पटाख देसी हुई। बस मेरी तो धड़कन एकदम से ऐसी हो गई थी, बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ। इतना अच्छा हम पत्थर लेके आए थे, बहुत ही अच्छा, बहुत महंगा भी था ये, लेकिन बिल्कुल टूट गया। फिर हम दूसरा लेकर आए, बहुत ज़्यादा दुख हुआ था मुझे। माइंड ना उस दिन पूरा बिल्कुल ख़राब हो गया था एकदम, जब सुना ना कि हाँ पत्थर, मुझे यही हो रहा था कि पत्थर पता नहीं सही से जाएगा या नहीं। मैंने इनको फ़ोन करके पूछा कि पत्थर उतर गया, जैसे इन्होंने मुझे बोला ना कि पत्थर टूट गया, बस इतना ज़्यादा दुख हुआ मैं आपको बता नहीं सकती, आप लोग भी समझ सकते हो।
कि कैसे हम एक एक रुपया जोड़ के अपना इकट्ठा करते हैं अपने घर के लिए, अपने काम के लिए, और फिर कुछ ऐसा बेफालतू में वेस्ट हो जाता है ना तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। तो वही हुआ हमारे साथ भी, लेकिन क्या कर सकते हैं, अब हो गया तो हो गया, अब बस फिर दूसरा ले आए थे तो दूसरा लग गया है। यहाँ पर मैं घर पर भी आ गई थी, शाम का टाइम हो गया था, तो मैंने अपने खाने की तैयारी कर दी है। जैसे कि आज मेरा salt free day है, स्प्राउट बनाऊंगी मैं। और पहले मुझे लग रहा था कि ज़्यादा लेट हो रहा है, पहले पूजा कर लेती हूँ, तो स्प्राउट ना मैंने बीच में ही छोड़ दिया था। मैंने कहा वो थोड़ा ठंडा भी हो जाए ना, मैंने रोस्ट किया था उसका, मूंगफली को और स्प्राउट को रोस्ट करके मैं रख दी थी। और पहले मैंने जोत बत्ती कर दी थी अपने शाम के टाइम। और यहाँ पर ये भी ठंडा हो गया था, तो मैंने खीरा काट लिया था, टमाटर काट ली थी, हरी मिर्ची काट ली थी। तो बस उसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा चाट मसाला, नमक नहीं डालूंगी, पहले अपने लिए निकाल लूँगी और फिर जाकर इसमें नमक डालूंगी। और मैं ना नमक ऊपर से उठाने लग रही थी, फिर मुझे ध्यान आ गया कि salt free day है, तो फिर मैंने नमक नहीं डाला था। और मैं पहले बच्चों के लिए इसमें, पहले मैं अपने लिए निकाल लूँगी, उसके बाद मैं जाकर बच्चों के लिए नमक डाल दूँगी। तो देखिए मैंने ब-, दोनों बच्चों को भी दे दिया है, दोनों बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है स्प्राउट। और कच्चा थोड़ा सा खाने में ये वो करते हैं, अगर थोड़ा सा तवे पे रोस्ट कर दो ना तो वो कच्चा बिल्कुल भी नहीं लगता है, ऐसा लगता है जैसा बॉईल करे हुए चने वो मिलते हैं ना ट्रेन व्रेन में, बस में, तो बिल्कुल ऐसे ही लगते हैं। तो बच्चे अच्छे से खा लेते हैं। तो देखिए मैं भी यहाँ खा रही हूँ, बच्चे भी मेरे एंजॉय कर रहे हैं।
तो गाइज अभी ना वो बज रहे हैं साढ़े सात बज रहे हैं और हम ना वो खा रहे थे अपना रात का स्प्राउट खा रहे थे। तो फ़ोन आया मुझे ऑर्डर वाले भैया का, तो मैंने ना ये मंगा रखे थे, देखो इयररिंग, कम कर ले आवाज़। तो गाइज कैसे लग रहे हैं मेरे इयररिंग, आप लोग कमेंट्स करके बताना। मुझे तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छी आई है। और अगर आप भी लेना चाहते हो तो लिंक दे दूँ, बताओ डालूँ या नहीं, तो चलो मैं डाल ही दूंगी लिंक, अगर आपको किसी को अच्छे लगे तो ले लेना। मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं सच में। तो जी ये देखिए, और बहुत ना हल्के हैं, एकदम से भारी बिल्कुल भी नहीं है, बहुत लाइट वेट है इनका। तो मैं ना अभी डालकर देख रही थी और ये देखिए अभी अभी आया था मुझे फ़ोन, जब मैं खा रही थी ना तो तभी फ़ोन आया मुझे। मैंने कहा इतनी रात को किसका फ़ोन आया, इतनी रात को ना आते नहीं है पार्सल, लेकिन ये आ गए भैया। तो चलिए मैं निकाल के रखती हूँ। और अभी बस मैं लूँगी ग्रीन टी, थोड़ा सा इतना आ रही हूँ ना <laughs> नई नई चीज़ पहनते हैं थोड़ा सा लगता ही है। और अभी जब मैं सूट पहनूंगी ना तब मैं उसके ऊपर पहनूंगी ये सूट के और साड़ी के, फिर देखना आप लोग, फिर बताना कैसे लग रहे हैं। ठीक है, तो चलिए जी इस वीडियो का एंड भी करती हूँ। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। चुप हो जा भैया, पू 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 बजा रहा है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।